मेरे 4 बच्चे हैं, ये मेरी गलती नहीं है। बढ़ती जनसंख्या पर मुझे चिंता होती है, लेकिन अगर Congress पार्टी जनसंख्या नियंत्रण बिल लेकर आती है, इस पर कानून बना होता तो मैं 4 बच्चे नहीं करता। इसके लिए Congress पार्टी जिम्मेदार है। ये बात एक्टर से नेता बने BJP सांसद Ravi Kishan ने एक निजी चैनल के कार्यक्रम में कही है। उत्तर प्रदेश की गोरखपुर लोकसभा सीट से सांसद Ravi Kishan अपने भोजपुरी अंदाज और सदन में अपनी डायलॉगबाजी के लिए काफी फेमस है, लेकिन इस बार उन्होंने देश में बढ़ती जनसंख्या पर अपनी चिंता जताई है और अपने 4 बच्चे होने के पीछे Congress पार्टी को जिम्मेदार ठहराया है। सांसद का मानना है कि अगर समय पर Congress जनसंख्या नियंत्रण पर बिल लेकर आती, इस पर कानून बना देती तो मैं 4 बच्चे नहीं करता। उन्होंने कहा कि वो 4 बच्चों के पिता हैं, इसलिए अच्छी तरह से समझते हैं कि बड़ा परिवार होने का क्या नुकसान होता है। Ravi Kishan ने लोकसभा में पेश किया जनसंख्या बिल। भारतीय जनता पार्टी के सांसद Ravi Kishan और निशिकांत दुबे ने जनसंख्या को कंट्रोल करने के उद्देश्य से लोकसभा में प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया है। बिल के उद्देश्य में सांसदों की ओर से बताया गया है कि विश्व गुरु बनने के लिए हमें सबसे पहले जनसंख्या पर कंट्रोल करना होगा। उन्होंने कहा कि किसी भी देश की अगर जनसंख्या नियंत्रित है तो वो देश तेजी से विकास करता है, देश की आर्थिक व सामाजिक स्थिति तेजी से सुधरती है। इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए मैं जनसंख्या पर निजी बिल पेश कर रहा हूं, इससे आने वाली पीढ़ियों को फायदा होगा। Congress करती रही है जनसंख्या कंट्रोल बिल का विरोध। जनसंख्या के मुद्दे पर BJP सांसद की ओर से Congress को घेरने की एक वजह ये भी है कि 2019 में जनसंख्या नियंत्रण विधेयक का Congress ने विरोध किया था। बिल में उन लोगों के लिए सरकारी भत्तों और फायदों के बारे में बताया गया था जिनके सिर्फ 2 बच्चे हैं। ये बिल उन परिवारों को टैक्स प्रॉफिट, रोजगार में लाभ और शैक्षिक भत्ता प्रदान करता है। लेकिन Congress ने इस बिल का विरोध ये कहकर किया है कि ऐसा बिल इस्लामोफोबिक है। Congress नेता और फिल्म मेकर का Ravi Kishan पर तंज। BJP सांसद Ravi Kishan के 4 बच्चों वाले बयान पर Congress प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने तंज कसते हुए एक ट्वीट किया, बच्चे पैदा होते गए और आपको घटना का पता नहीं चला। जाने माने फिल्म मेकर विनोद कापड़ी ने Ravi Kishan के बयान पर ट्वीट करते हुए लिखा, जनसंख्या नियंत्रण बिल की वकालत करने वाले Ravi Kishan 4 बच्चों के पिता क्यों बने? इसके लिए भी BJP सांसद की नजर में Congress ही जिम्मेदार है। पूरा सुनिए और समझिए कि कैसे गैर जिम्मेदार, बचकाने, संवेदनहीन लोग भारत की संसद में हैं। punjab kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।